अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my channel. मैं रुबीना और आज की वीडियो में मटन के कबाब, सीख कबाब की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। जैसे कि अभी Bakra Eid आने ही वाली है तो उसमें आप बना सकते हो। Bakra Eid स्पेशल ये रेसिपी है, बहुत ही ज़्यादा जल्दी बन जाती है और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। तो ये मटन का कीमा मैंने एक किलो लिया है। ये अच्छे से मैंने पहले मैं ला के घर पे ना बहुत अच्छे से धुल लेती हूँ, उसके बाद फिर से मैं मशीन से इसको निकलवाती हूँ। तो ये मशीन का निकला हुआ कीमा है, थोड़ा बारीक हो जाता है, लेकिन अगर आप नहीं करवा रहे हो तो मिक्सर में भी इसको थोड़ा बारीक कर सकते हो। मिक्सर में है बहुत ज़्यादा पिस जाता है ना, तो इसलिए मैं मिक्सर में नहीं करती हूँ, मशीन में ही करवा लेती हूँ। या तो फिर हैंड ब्लेंडर अगर आप, आपके पास है फूड प्रोसेसर, तो उसमें कर सकते हो, उसमें बारीक नहीं होता ज़्यादा। इसमें मैंने पाँच से छः हरी मिर्चें बारीक काट के डाल दी थी। अब एक चम्मच पप, पपीते का ये पेस्ट है ये डाल दिया है, एक डेढ़ चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया। पपीते के पेस्ट से क्या होता है, मटन है, मटन गलने में थोड़ा टाइम लगता है, तो ये जैसे मीट को गला देता है, मटन को गला देता है। मैरिनेट करके रख दो ना थोड़ी देर के लिए, एक डेढ़ एक डेढ़ घंटे के लिए, तो ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट कर देता है मटन को। बस उसके बाद मैंने ये दो प्याज ली थी मीडियम साइज़ की, अच्छे से काट लिया है बारीक। उसके बाद इसको इसका पानी अच्छे से निचोड़ लिया कपड़े में रख के। फिर उसके बाद इसमें दो चम्मच के करीब भुना कुटा धनिया लिया है, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है कबाब का। और थोड़ा सा आप रोस्ट कर लो, फिर उसके बाद कूट लो, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। उसके बाद इसमें ब्लैक पेपर पाउडर डाल दिया, काली मिर्च का पाउडर, और इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर डाल दिया है। थोड़ा सा ये भी क्रश्ड है, ज़्यादा बारीक नहीं है। फिर लाल मिर्चें डाल देंगे, मैंने हरी मिर्चें डाल रखी हैं तो लाल मिर्चें इसलिए थोड़ा सा कम ही रख रही हूँ। मिर्चें आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। कबाब वबाब क्या है, थोड़ा सा तीखे ही अच्छे लगते हैं, लेकिन मैं थोड़ा कम इसलिए डालती हूँ कि बच्चे नहीं खा पाते हैं और फिर मैं भी ज़्यादा तीखा नहीं खा पाती हूँ। फिर उसके बाद इसमें हल्दी डाल दी है और ये धनिया पाउडर डाल दिया है, जो पिसा हुआ धनिया पाउडर होता है बारीक जो हम पीसते हैं। सब मसाले मैं घर पे ही पीसती हूँ, हल्दी को छोड़ के बाकी मैं सब घर पे ही पीस लेती हूँ। फिर उसके बाद इसमें मैंने थोड़ी सी ये कुटी हुई मिर्चें जो होती है, चिली फ्लेक्स, ये डाल दिया है और ढेर सारा इसमें धनिया डाल दिया है। धनिया कबाब में थोड़ा ज़्यादा ही डालो ना तो ज़्यादा सही रहता है, दिखने में भी अच्छा लगता है और इससे टेस्ट थोड़ा अच्छा हो जाता है। फिर इसके बाद इसमें मैंने पुदीना भी डाल दिया काट के। पुदीने को मैंने अच्छे से धुल लिया था। आप पत्ते भी डाल सकते हो ऐसे, लेकिन मैं थोड़ा बारीक करके ही काटती हूँ इसको। जो मोटे मोटे पत्ते रहते हैं ना तो सही नहीं रहता है, तो इसलिए मैं काट लेती हूँ इसको। और पुदीना क्या है, पहले से अगर काट के, जैसे धनिया मैं काट के रखती हूँ फ्रिज में, लेकिन पुदीना अगर काट के रखो ना तो काला हो जाता है, तो इसलिए पुदीने को काट के नहीं रखते हैं। जब जब कुछ भी बनाना होता है, जब भी हाथ के हाथ हिसाब करके उसको धुल के काटती हूँ मैं। तो पहले अगर काट के रख दो ना तो बहुत ज़्यादा काला सा हो जाता है और ख़राब सा हो जाता है, उसकी महक वहक भी निकल जाती है। बस उसके बाद इसमें नमक डाल दिया। नमक भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही आप डालो। मैंने जैसे लहसुन अदरक का पेस्ट मैं बनाती हूँ तो उसमें भी नमक डालती हूँ, तो इसलिए मैं अपने हिसाब से नमक थोड़ा कम ही रखती हूँ कि पेस्ट में भी है तो फिर ज़्यादा नमक ना हो पाए।
उसके बाद इसमें नींबू का जूस डाल देंगे। इसमें मैं दो से तीन नींबू का जूस डाल रही हूँ क्योंकि ये छोटे छोटे नींबू हैं, इसमें ज़्यादा जूस नहीं है। लेकिन अगर आपके पास बड़े नींबू हैं तो आप एक डेढ़ नींबू डालो, जैसे दो से तीन चम्मच नींबू का रस होना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। उसके बाद ये मैंने चने, भुने हुए जो चने आते हैं रोस्टेड, उसको अच्छे से बारीक कर लिया है, जिसे पीस लिया है, उसका पाउडर बना लिया है। उसके बाद ये डाल दिया। अगर चने नहीं हैं आपके पास तो बेसन जो होता है, बेसन को अच्छे से रोस्ट कर लो, उसके बाद इसमें डाल दो। इससे बाइंडिंग के लिए हम थोड़ा सा इस्तेमाल करते हैं, ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, बस आधी कटोरी समझो, आधा कप। एक किलो मटन जैसे एक कीमा है तो उसमें मैंने आधा कप डाला है, आधा कप चना लिया था, उसको पाउडर बना के डाल दिया है। इससे थोड़ी सी बाइंडिंग अच्छी हो जाती है। खाली खाली अगर कीमा है तो उसमें थोड़ा सा बनाने में परेशानी होती है। बस उसके बाद अच्छे से इसको मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है हाथ से। और फिर इसको थोड़ा सा धुआँ देंगे, इसमें स्मोकी फ्लेवर लाएंगे। जैसे बाहर का हम खाते हैं तो कोयले वाला, कोयले पे बनता है ना, तो उसमें फ्लेवर अच्छा आता है कोयले का, तो इसलिए हम घर पे इस तरीके से करते हैं। देखते ही हैं ज़्यादातर वीडियो में, मैं अपने वीडियो में भी दिखाती हूँ, बाकी आप देखते ही होंगे, आप भी करते होंगे। तो इससे थोड़ा सा फ्लेवर अच्छा आ जाता है स्मोकी सा। तो बस तेल डाल के इसको छोड़ देंगे, इसको एक डेढ़ घंटे के लिए ऐसे छोड़ देंगे। इसमें जैसे पपीता भी है तो उससे मटन भी गल जाएगा और ये अच्छे से मैरिनेट भी हो जाएगा। लेकिन अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है, आप ज़्यादा देर के लिए बाहर मत रखो क्योंकि वो पपीता बहुत जल्दी गला देता है, तो इसलिए ज़्यादा देर नहीं रखना है। बस उसके बाद जैसे आपको लगे टाइम अभी ज़्यादा है बनाने में तो आप इसको फ्रिज में रख दो, तो गल गलने का प्रोसेस थोड़ा सा कम हो जाता है। या फ्रीजर में रख दो या फ्रिज में रख दो। बस उसके बाद मैंने जैसे ये थोड़ा सा इसमें गरम मसाला भी डाल दिया है और डाल के उसके बाद अच्छे से इसको भी मिक्स कर दिया है। उसके बाद सीख ले ली है, आपके पास सीख नहीं है तो आप पेंसिल से बना सकते हो, कोई भी टूल इस टाइप की है ना तो उससे बना सकते हो। फिर एक तरफ मैं बनाते जाऊंगी और इसको तलते जाऊंगी, पूरा नहीं बनाऊंगी, जितना खाना है उतना बनाना है। बाकी आप बना के इसको फ्रीजर में फ्रीज कर सकते हो, ट्रे व्रे में रख दो। उसके बाद जब ये टाइट हो जाए तो किसी भी पन्नी में, जैसे जिप लॉक में आप डाल के इसको रख सकते हो, स्टोर कर सकते हो। आप एक एक महीने तक आराम से चला सकते हो। मैं तो ज़्यादा दिन चला लेती हूँ, एक साथ में ज़्यादा बना के, जैसे बकरा ईद में भी ज़्यादा बना के रख लेती हूँ। ईद वगैरह, ईद में जैसे अभी मैंने चिकन का बनाया था तो तीन किलो कीमे का बनाया था, तो ज़्यादा बना लो ना तो आराम से पंद्रह दिन, जैसे मेहमान वहमान आते हैं तो कम दिन चलता है, बाकी घर के लिए अगर बनाती हूँ तो आराम से एक डेढ़ महीने चल जाते हैं। बस देखिए इस तरीके से मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया था। अब इस तरीके से कबाब बनाते जाऊंगी। अगर आपको लगता है कि ये चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा पानी लेके इसे हाथ पे लगा लेंगे तो चिपकेगा नहीं। इसमें मैंने कोई जैसे फ़ैट नहीं, ये मेरा कीमा जो था मैंने लिया था एकदम चिकना नहीं, इसमें चिकनाई नहीं डलवाई थी। ये रूखा वाला जो, रूखे वाली जो पीस होती है, रूखे कीमा होता है, वो वाला था। मैंने इसमें चिकनाई उकनाई नहीं डलवाई थी, लेकिन आप थोड़ा सी चिकनाई डलवा के भी बना सकते हो, लेकिन मैंने नहीं डलवाया कि थोड़ा नुकसान नुकसान करती है ना। मटन वैसे हम बहुत कम ही खाते हैं, लेकिन अब Bakra Eid है तो सबके यहाँ जैसे होंगे ही मटन, तो इसलिए मैंने सोचा चलो इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। बस उसके बाद इसी तरीके से थोड़ा सा तेल ही डाला है। मटन में ज़्यादा तेल भी नहीं लगता, जैसे चिकन थोड़ा सा रूखा होता है ना तो ज़्यादा तेल डालो तब भी वो सोक कर लेता है, लेकिन मटन क्या है, मटन में अगर तेल ज़्यादा भी अगर आप अभी देखिए पैन में मैंने डाला था, लेकिन बहुत ज़्यादा ये सोक नहीं करता है तेल, जितनी इसको ज़रूरत होती है वो लेके बाकी छोड़ देता है। क्योंकि मटन वैसे भी जैसे रेड मीट जो होते हैं वो चिकने होते हैं, तो इसलिए ज़्यादा तेल की इसमें ज़रूरत नहीं होती है। बस थोड़ा थोड़ा तेल डाल के इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। इससे टाइम भी नहीं लगता है, दो दो तीन तीन मिनट में एक एक तरफ में अच्छे से हो जाएगी। क्योंकि पपीता डाला था तो पपीता ने अच्छे से गोश्त को गला दिया है। देखिए एक टूट भी गए, इतना ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। जिस तरीके से गला Galuti कबाब जैसे नहीं होता है वैसे टेस्ट इसका आता है वाले सीख कबाब का, एकदम पूरा मुंह में ये घुल जाता है, इस तरीके का है ये। लेकिन आप थोड़ा सा खड़ा खड़ा रखना चाहते हो तो पपीते का पेस्ट मत डालो, तो थोड़ा जैसे बाइट में आएगा, लेकिन ये गला हुआ है, इसका अपना एक अलग टेस्ट होता है, तो इस तरीके से भी बना सकते हो। बस देखिए मैंने ग्रीन चटनी बनाई है, ग्रीन चटनी की रेसिपी मैंने डाल रखी है, बस उसमें स्टोर करती हूँ फ्रीजर में। बस जब इस्तेमाल करना होता है उसमें दो चम्मच दही डाल के थोड़ा पानी डाल के अच्छे से उसको फेंट दो, ये दही वाली चटनी तैयार हो जाएगी। बाकी थोड़े से इसमें प्याज डाल दिए हैं और ये थोड़ा सजा दिया है, थोड़ा अच्छा लगता है दिखने में ना, मेहमान वहमान आते हैं तो इस तरीके से दो ना तो ज़्यादा अच्छा लगता है। बस चलो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज़रूर ट्राई करना। Bakra Eid आने वाली है, सबके घरों में मटन तो होता ही है, तो ज़रूर ट्राई करना। आप लोगों को मैं मिलूँगी अपनी अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।